जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं भगवान शालिग्राम की यह कथा। आपने यह गौर किया होगा कि भगवान विष्णु को कई स्थानों में काले पत्थर के रूप में पूजा जाता है। यही नहीं, सत्यनारायण की पूजा के समय पंडित जी एक काला पत्थर साथ में रखते हैं, जो विष्णु जी की मूर्ति के पास रखा जाता है और फिर पूजा शुरू की जाती है। इसे पत्थर को शालिग्राम के नाम से जाना जाता है। यह श्राप इतना शक्तिशाली था जिसने भगवान विष्णु को पत्थर में बदल दिया। यह उन्हें स्वीकार करना पड़ा क्योंकि यह उनकी सबसे प्रिय भक्त वृंदा ने उन्हें दिया था। यह शालिग्राम पत्थर केवल गंडक नदी के तट के पास पाया जाता है। यह आमतौर पर काले या लाल रंग में मिलता है और बॉक्स में रखा जाता है। जो कोई भी यह शालिग्राम पत्थर अपने घर में रखता है, उसे पूजा और साफ सफाई का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। यह कहानी है अहंकार, भक्ति, प्रेम और विश्वासघात की, जिसमें भगवान ने भक्त के साथ धोखा किया और जिसकी वजह से उन्हें श्राप मिला। आइए जानते हैं इसकी पूरी कहानी। एक समय जालंधर नाम का एक पराक्रमी असुर था जो शिव की तीसरी आंख से उत्पन्न हुआ था। यही कारण था कि वह अत्यंत शक्तिशाली योद्धा था। इसका विवाह वृंदा नामक कन्या से हुआ। वृंदा भगवान विष्णु की परम भक्त थी। इसके पतिव्रत धर्म के कारण जलंधर अजेय हो गया। इसने एक युद्ध में भगवान शिव को भी पराजित कर दिया। अपने अजेय होने पर इसे अभिमान हो गया और स्वर्ग के देवताओं को परेशान करने लगा।
दुखी होकर सभी देवता भगवान विष्णु की शरण में गए और जलंधर के आतंक को समाप्त करने की प्रार्थना करने लगे, क्योंकि जलंधर को तभी हराया जा सकता जब पत्नी वृंदा पवित्रता को भंग कर दे। एक असुर की बेटी और पत्नी होने के बावजूद वह भगवान विष्णु की भक्त थी। वह भगवान विष्णु की परम भक्त थी और उन पर उसे पूरा विश्वास था। सभी देवताओं ने देखा कि शिव भी उसे हरा नहीं पाए तो वे विष्णु की शरण में गए। भगवान विष्णु ने अपनी माया से जलंधर का रूप धारण कर लिया और छल से वृंदा के पतिव्रत धर्म को नष्ट कर दिया। इससे जलंधर की शक्ति क्षीण हो गई और वह युद्ध में मारा गया। जब वृंदा ने भगवान विष्णु को छुआ, तब उसे पता चला कि वह जलंधर नहीं है और उसने पूछा कि वह कौन है। जब वृंदा को भगवान विष्णु के छल का पता चला तो उसने भगवान विष्णु को पत्थर का बना जाने का श्राप दे दिया। भगवान विष्णु वृंदा के साथ हुए छल के कारण लज्जित थे, इसलिए वृंदा के श्राप को जीवित रखने के लिए उन्होंने अपना एक रूप पत्थर रूप में प्रकट किया, जो शालिग्राम कहलाया। भगवान विष्णु ने वृंदा से कहा कि तुम अगले जन्म में तुलसी के रूप में प्रकट होगी और लक्ष्मी से भी अधिक मेरी प्रिय रहोगी। तुम्हारा स्थान मेरे शीश पर होगा। मैं तुम्हारे बिना भोजन ग्रहण नहीं करूँगा। यही कारण है कि भगवान विष्णु के प्रसाद में तुलसी अवश्य रखा जाता है। बिना तुलसी के अर्पित किया गया प्रसाद भगवान विष्णु स्वीकार नहीं करते। वृंदा की राख से तुलसी का पौधा निकला। वृंदा की मर्यादा और पवित्रता को बनाए रखने के लिए देवताओं ने भगवान विष्णु के शालिग्राम रूप का विवाह तुलसी से कराया। इसी घटना को याद रखने के लिए हर वर्ष कार्तिक शुक्ल एकादशी यानी देव प्रबोधनी एकादशी के दिन तुलसी का विवाह शालिग्राम के साथ कराया जाता है।
एक और कथा के अनुसार एक बुढ़िया थी, उसने शालिग्राम जी की सेवा की थी। कार्तिक मास में वो पुष्कर स्नान का विचार कर पड़ोसन से बोली, मैं पुष्कर जा रही हूँ, तू मेरे शालिग्राम जी को अपने पास रख ले। पड़ोसन बोली, मुझे सेवा पूजा नहीं आती, बताओ कैसे कर दूंगी। बुढ़िया बोली, सवेरे इनको उठाना और लोटा भरकर पानी लाना, आते समय बगीचे से पुष्प तुलसी लाना, भगवान को जल व कच्चे दूध से नहलाना, चंदन लगाकर पुष्प तुलसी चढ़ाना, दूध का भोग लगाना, दोपहर की रसोई जो भी बने उसका भोग लगाना, शाम को दिया जलाना, ऐसी सेवा पूजा करना कहकर वह चली गई। पड़ोसन ने बुढ़िया के कहे अनुसार किया, पर भगवान की थाली से भगवान जीमते ही नहीं, दूध पिया ही नहीं। ए देख वो चिंता में पड़ी, बोली, भगवान आपकी मालकिन आएगी तो कहेगी मेरे भगवान को दुबला कर दिया, अभी एक महीना है, आप जीम लो तो मैं भी जीमूं। और वह भूखी बैठी रही। भगवान ने सोचा अब तो दर्शन देने ही पड़ेंगे। छोटा सा मोर मुकुट पीताम्बरधारी रूप लेकर पाटे पर बैठ गए। दूध पी लिया, जीम लिया। रोज ऐसा ही होता रहा। एक दिन भगवान ने कहा, मैं गाय चरा लाऊं? तो पड़ोसन बोली, थोड़े दिन तो रहोगे, क्यों जाते हो? पर भगवान माने नहीं। हाथ में सोने की लाठी, कंधे पर हीरे मोती का पीताम्बर डाल गाय चराने जाते। महीना बीता, बुढ़िया घर आई। स्नान ध्यान से निमट कर सोचा शालिग्राम जी को ले आऊं। पड़ोसन ले गई है। पड़ोसन से बोली, शालिग्राम जी शाम को आएंगे तब ले जाना। बुढ़िया शालिग्राम जी के लिए जिद करने लगी और झगड़ा हो गया। लोग इकट्ठे हो गए तो पड़ोसन बोली, बुढ़िया को समझाओ, एक महीना निकाला जैसे शाम तक और सब्र करे। बुढ़िया धरना देकर बैठ गई।
शाम पड़े भगवान आए, गाए उनकी जगह छोड़ भगवान मंदिर में विराज गए। पड़ोसन बोली, ले जाओ तुम्हारे भगवान। और भगवान से बोली, भगवान बुढ़ी को भी रूप दिखा दो, नहीं तो मेरे प्रति ये अविश्वास कर रही है। भगवान ने मोर मुकुट पीताम्बर भर हाथ में सोने की लाठी लेकर बुढ़िया को दर्शन दिया। भगवान ने भोले भक्तों को दर्शन दिया।